Gyanvapi परिसर में पूजा पाठ शुरू होने के बाद मुस्लिम महिला फाउंडेशन भी आज जुमे के दिन यहाँ भगवान शिव की आरती करने के बाद, पूजा करने के बाद, आप देखिए आरती अभी अभी ख़त्म हुई है और जो तमाम मुस्लिम महिला फाउंडेशन की जो सदस्य हैं वो यहाँ पहुँची हुई हैं। नाजनीन अंसारी जो राष्ट्रीय सदर हैं वो यहाँ मौजूद हैं और उनके टीम के तमाम लोग यहाँ मौजूद हैं। अभी अभी आरती हुई है और शंख बजने के बाद ज़रा हम कोशिश करते हैं बात करने की। नाजनीन जी, अब तो Gyanvapi परिसर में भी पूजा शुरू हो गई है, कैसे देखती हैं आप इस निर्णय को?
ये बहुत ही सकारात्मक निर्णय है, इसलिए क्योंकि हम लोग पहले से जानते हैं कि Gyanvapi किसी मस्जिद का नाम नहीं हो सकता, वो एक संस्कृत का नाम है और संस्कृत का नाम से तात्पर्य यही निकलता है कि वहाँ पर मंदिर ही है। और ये किताबों में, इतिहास की किताबों में भी वर्णित है कि औरंगज़ेब ने वहाँ पर मंदिर को तोड़ करके मस्जिद का निर्माण कराया था। इसका, इससे साफ-साफ ये तात्पर्य निकलता है कि वहाँ पर मंदिर था। और हम लोग पहले भी जब एएसआई सर्वे की बात चली थी तभी हम लोगों ने कहा था कि वहाँ पर बाबा विश्वनाथ ही निकलेंगे। तो और अभी जिस तरह से व्यास जी के तहखाने में पूजा शुरू हो गई है तो ये हम लोगों के लिए अच्छी एक पॉजिटिव सकारात्मक खबर है कि वहाँ पर पूजा का आरंभ हो गया है। तीस सालों के बाद वहाँ पूजा शुरू हो गई है।
तो नाजनीन जी, ये बताइए कि जिस तरीके से आ, मुस्लिम पक्ष कह रहा है, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का भी बयान आया दिल्ली से कि बेईमानी हुई है, अब तो भरोसा ही नहीं रहा, सुन्नी वक्फ बोर्ड की तरफ से भी ऐसे ही बयान आ रहे हैं, जो मोहम्मद यासीन है मस्जिद कमेटी के वो भी कह रहे हैं कि सही नहीं हुआ। कैसे देखती हैं आप तमाम लोगों के बयान को?
देखिए, सही निर्णय कैसे होगा जब वहाँ पर सबूत पेश किए जाएंगे और 800 850 पन्नों के सबूत वहाँ पर दिए गए, सारी चीज़ें दी गई, सारे साक्ष्य मिले, सारे शिलालेख मिले, मूर्तियाँ मिली तहखाने से, तो अब और क्या चाहिए इन सारी चीज़ों को साबित करने के लिए। इसी तरह की बयान राम मंदिर को लेकर के भी आ रहे थे अयोध्या में भी कि इतने सालों तक मामले को लंबित रखा गया, साक्ष्य प्रस्तुत नहीं होने दिए गए, तमाम सरकारें भी विपक्ष में थी और अभी जो है सबूतों के आधार पर ही अदालत ने फैसला सुनाया है। ऐसा नहीं कि वो भावनाओं में बह करके या किसी एक पक्ष को देखते हुए अदालत ने फैसला सुनाया है। फैसला जो हुआ है वो सारे सबूतों के प्रस्तुत होने के बाद ही हुआ है, इसलिए सकारात्मक पहलू है। और अगर लगता है उन्हें कि न्यायालय पर भरोसा नहीं तो वो भी अपना साक्ष्य प्रस्तुत करें और अपना साक्ष्य प्रस्तुत करेंगे, उस पर जब जिरा होगी, सारी चीज़ें तमाम चीज़ें निकल करके आएंगी तो वो फैसला फिर न्यायालय जो करेगा वो उचित होगा।
आप क्या कहेंगे नजमा जी, आप कैसे देखती हैं फैसले को?
देखिए, सबसे बड़ी बात कि भारत संवैधानिक देश है और संविधान के हिसाब से ही चलता है। तो जो कानून का जो फैसला आया है वो न्याय संगत है। और रही बात पक्ष और विपक्ष की, तो सारे लोगों ने सबूत अपने अपने पेश किए, तो जो सबूत पेश किए गए उसी के आधार पर ये फैसला हुआ है।
जी दीदी, आप क्या कहेंगी इस पूरे मामले में?
हम क्या कहेंगे इस पूरे मामले में, जो हमारी सरकार, जो हमारे न्यायालय फैसला करेंगे उसी पे हम भी रहेंगे।
तो सबको मानना चाहिए ना।
जी, हिंदू मुस्लिम सबको मानना चाहिए। हमारा तो यही यही है कि हम लोग एकता बना के चले, मुस्लिम या हिंदू हमारे जो भी भाई हैं, खून तो एक ही है, तो सबको मिल के ही चलना चाहिए और प्रेम मोहब्बत से रहना चाहिए।
चलिए, तो जो मुस्लिम महिला फाउंडेशन का कहना है कि साझी विरासत और मानवता को ध्यान में रखते हुए, गंगा जमुनी तहजीब को ध्यान में रखते हुए अदालत के फैसले पर सबको भरोसा रखना चाहिए और जो भी फैसला हो वो अदालत से हो और उसका सम्मान सबको करना चाहिए। Amit Singh, TV9UP, Varanasi.